गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, मैं डॉक्टर Tara Shweta Arya, मैं एक um, हिंदू महिला हूँ। धर्म आजकल धड़ल्ले से बिक रहा है, सोचा अपना नाम बता दूँ और ये भी बताना चाहती हूँ कि मैं AIMIM की महिला जिला अध्यक्षा हूँ Kishanganj से। आज जो पूरे देश में जो हालात हैं, जो हमारे देश में जो ये Delhi में जो आग लगी हुई है, इसे देखते हुए मुझे बहुत दुख हो रहा है। मैं इसका खंडन करती हूँ और सारे देश, जितने भी मेरे देशवासी हैं, उन सबको मैं शांति बनाए रखने की अपील करती हूँ। देश में जो सरकार के काले कानून के खिलाफ जो एक मुहिम छिड़ी हुई थी या जो एक प्रदर्शन चल रहा है, जो कि शांतिपूर्वक संवैधानिक रूप से कानून अहिंसक तौर से जो धरना प्रदर्शन चल रहा था, उसको कूटनीति द्वारा षड्यंत्र करके राइट और दंगे का रूप दे दिया गया है। मुझे ऐसा लगता है कि सरकार की जब कोई नीति नहीं चली तो अब वो इस पर उतर आए हैं, क्योंकि मुझे लगता है कि मौजूदा हुकूमत जब तंत्र मंत्र उनके सब फेल हो गए, यंत्र भी फेल हो गए, तब वो अब षड्यंत्र पर उतर आए हैं। और मुझे लेकिन सारे देशवासियों से ये कहना है कि आप सब जाति और धर्म के नाम पर बिखरना या टूटना बंद करें। हमें इनकी चाल में नहीं आना है। सबसे इम्पॉर्टेंट बात जो ये है कि जो ये शांतिपूर्वक जो धरना चल रहा था, प्रोटेस्ट करने की इजाज़त सभी को है और संवैधानिक रूप से चल रहा था, अहिंसक तरीके से चल रहा था, तो सरकार ने इसको बलपूर्वक हटाने की जो ये कोशिश की है, इसको राइट में टर्न करके, मैं इसकी बहुत ज़्यादा निंदा करती हूँ। मुझे बहुत बुरा लग रहा है ये देख के कि भाई भाई को मार रहा है, आज लाशें बिछ रही हैं। सरकार की ये पहल मुझे अच्छी नहीं लग रही, बल्कि सरकार की तो ये पहल होनी चाहिए कि हर एक पक्ष की बात को सुने, हर एक समुदाय के लोगों की बात को सुने और उनकी समस्याएं किस तरीके से समाधान होंगी इस पर वो ध्यान दें। यही तो हमारा आ, सर, हमारी सरकार का काम है ना। सरकार हम इसीलिए चुनते हैं ना कि वो हमें आ, हमारे समाधानों को सॉल्व करे, प्रॉब्लम्स को सॉल्व करे, या फिर इसलिए चुनते हैं कि जो पूरे देश में जिस तरीके से आग भड़की हुई है, जिस तरीके से लोग जल रहे हैं, पूरी Delhi हमारे देश का कैपिटल है, वो जल रहा है, ये देखने के लिए तो हम सरकारें नहीं चुनते ना। और मुझे लगता है कि सरकार कहाँ है, लोग अपने घरों से भाग रहे हैं, घरों को छोड़ छोड़ के भाग रहे हैं। Delhi में घर को जला दिया जा रहा है, पेट्रोल पंप जल रहे हैं।
के रख दिया। और जो ये कहते हैं कि हम प्रो सी ए ए हैं, अगर आप लोग प्रो सी ए ए के लोग हैं तो क्यों क्यों आपने आग लगाई, क्यों आप लोग दंगा भड़काने की कोशिश कर रहे हैं? इतने दिन से तो एन के अगेंस्ट कर रहे थे प्रदर्शन, कहीं तो कभी अहिंसा की आपने कभी कुछ भी ऐसी बातें दंगे की नहीं सुनी होंगी। अचानक से कुछ प्रो सी ए ए वाले आए और ये दंगे शुरू हो गए। सब समझ में हमें भी आता है। और मैं खासकर हिंदू समुदाय के लोगों से बोलना चाहती हूँ, जितने भी मेरे हिंदू भाई बहन हैं वो सब सुने, हिंदुत्व ये है ही नहीं। आप किसी के धर्म को अपमान करें, सामने वाले को की जान ले लें, आप इसको हिंदुत्व मानते हैं? आप श्री राम के नारे लगा के किसी को मार देंगे और आप इसको कहेंगे कि ये हिंदुत्व है? ये हिंदुत्व बिल्कुल नहीं है। ये उन लोगों की मानसिकता है जो गलत सोचते हैं, जो आरएसएस और, और बजरंग दल के जो ये लोग हैं, ये उनकी मानसिकता दर्शाती है। सरकार हर किसी की होती है, हिंदू की हो, मुस्लिम की हो, सिख की हो, ईसाई की हो। सरकार सो कॉल्ड नहीं होती कि हम सिर्फ हिंदू के लिए ही हैं और हमें पावर दे दी गई है तो हम सिर्फ हिंदुओं की सुनेंगे। आप अगर किसी की मस्जिद पे, जहां पर इबादत होती है, आप मस्जिद पे चढ़ के Delhi में आपने वहां पे भगवा लहराया, इससे क्या साबित करना चाहते हैं आप? इससे क्या मिल गया आपको? इससे आपकी मानसिकता साफ झलकती है कि आपकी मानसिकता ही गंदी है। आप चाहते हैं कि शहर में दंगे हों, क्योंकि ये प्रोटेस्ट अब थमने का नाम नहीं ले रहा था, तो कुछ तो करना था, इसीलिए हम चढ़ गए मस्जिद के ऊपर में और हमने झंडा फहरा दिया। उससे आपको क्या मिल गया? आपको मेडल मिल जाएगा सरकार से? आपको क्या मिल जाएगा? आप, आपको करोड़पति आप बन जाएंगे? मिलेगा क्या आपको? बद्दुआएं मिलेंगी, वो ऊपर वाला भी देखता है। आप सोचिए, आप मस्जिद पे चढ़ के भगवा लहरा रहे हैं, आप वो लाउडस्पीकर को तोड़ रहे हैं जिससे अजान दी जाती है। मुझे बताइए, आपकी मंदिर में घुस के अगर कोई मंदिर को तोड़े, मंदिर के शंख को फोड़े, मंदिर की घंटियां को उतार नोच नोच के फेंके, आपको कैसा लगेगा? मैं सो कॉल्ड सारी हिंदुओं भाइयों से पूछना चाहती हूँ, बहनों से पूछना चाहती हूँ, क्या लगेगा आपको? क्या करेंगे आप? आपकी मंदिर की मूर्तियों को तोड़ा जाए, घंटियों को तोड़ा जाए, आप क्या करेंगे उस वक्त? बर्दाश्त करेंगे? नहीं करेंगे ना। और वहां पर कोई हरा झंडा लहराए, आपको कैसा लगेगा मंदिर के ऊपर में? जब आपको ये बर्दाश्त नहीं होगा तो आपने ये सब कैसे सोच लिया? भाई बहन है, उनकी इबादत की जगह पे आप चढ़ के उनकी मस्जिद को तोड़ेंगे, आग लगाएंगे, और आप चाहते हैं, आप चाहते और वो चाह, आप चाहते हैं कि वो चुप भी रहे, आप दबा के रखना चाहते हैं पर्टिकुलर एक वर्ग विशेष को। क्यों? क्योंकि उन, उनका जो धर्म है वो अलग है।
क्योंकि सो कॉल्ड कुछ लोग जो हैं, जो हिंदुत्व का नारा लगाते चलते हैं कि हमें हमें हिंदू राष्ट्र बनाना है। अरे भाई, आप बगल में नेपाल को देखो ना, हिंदू राष्ट्र है, कितनी गरीबी है वहां पे। बगल में पाकिस्तान को देखो ना, मुस्लिम राष्ट्र है, कितनी जालियत है वहां पे। हम हिंदुस्तान की खासियत ही यही है कि अनेकता में एक हिंदुस्तान की शान है, इसीलिए मेरा भारत देश महान है। क्या ये बताना पड़ेगा आप सभी को? आज Delhi की जो स्थिति हो गई है, मेरी सरकार से ये गुहार है कि आप क्या कर रहे हैं? आप अगर अपने नाक के नीचे होते हुए चीजों को नहीं संभाल पा रहे तो मेरे ख्याल से आपको अपने पद से इस्तीफा दे देना चाहिए। ये हिंदू मुस्लिम जो दंगाई, जो लोग सो कॉल्ड, जो मुझे पता है, they are so called RSS people, they are so called Bajrang Dal people, I know them very nicely कि वो यही लोग हैं, इनकी ही दिमाग में ये सब चीजें भरी होती हैं, गंदगी। मैं तो बोल रही हूँ आपको, आप आप जो भी कहें, मैं खुद एक हिंदू महिला होकर बोलती हूँ, आपके मंदिर पे चढ़ के कोई मंदिर को तोड़ेगा, आप क्या करेंगे? बर्दाश्त करेंगे? आपके मंदिर के ऊपर में कोई हरा झंडा लहराएगा तो आप क्या करेंगे? आप क्या उम्मीद करते हैं? आप क्यों तंग कर रहे हैं कुछ लोगों को? मैं ये कहती हूँ कि असामाजिक तत्व हर जगह होते हैं, मुस्लिम समुदाय में भी हैं तो हिंदू समुदाय में भी हैं। कुछ सो कॉल्ड असामाजिक तत्व हर जगह रहते हैं, इसकी वजह से आप सारे कौम से बदला लें, ऐसा मत होने दीजिए। कुछ लोगों ने अगर आपके साथ गलत किया और वो अगर मुस्लिम थे तो उसका मतलब ये नहीं कि आप सारे सारे मुस्लिम से आप बदला लेंगे। ये गलत है, ये हिंदुत्व नहीं है। मैं फिर से बोलती हूँ कि कुछ लोगों ने अगर गलतियां की है, उसकी सजा आप सारे समुदाय को नहीं दे सकते हैं। ये गलत है, ये हिंदुत्व बिल्कुल नहीं है। हिंदुत्व वो है जो अपने धर्म का अभिमान करे और दूसरे के धर्म का सम्मान करे। इसलिए मेरे जितने भी मुझे लोग सुन रहे हैं, मैं उनको ये मैसेज देना चाहती हूँ, जितने ज़्यादा से ज़्यादा हो सके आप इसको शेयर कीजिए वीडियो को। मैं ये बोलना चाहती हूँ मेरे सारे हिंदू भाइयों से और बहनों से कि ये देश आपका है, इसको आप संभालिए। ये जल रहा है देश, ये कुछ लोगों की गंदगी दिमाग में भरी हुई है, उसकी वजह से हमारा पूरा देश जल रहा है। हम ये नहीं होने देंगे। मैं फिर से बोलती हूँ, अनेकता में एकता ही हमारी शान है, इसीलिए हमारा भारत देश महान है। आप इस लाइन को गौर से सुनिए। और साथ में ये भी कि मजहब हमें नहीं सिखाता आपस में बैर रखना। ये जो लाइंस हैं वो बचपन में हमें सिखाई गई थी स्कूल के अंदर। अगर आप लोगों को याद है और नहीं याद है तो मैं फिर से बताना चाहती हूँ ये लाइन पढ़ के कि मजहब हमें नहीं सिखाता आपस में बैर रखना। इस चीज को आप समझिए और आपस में बंटवारा मत होने दीजिए। हमें राष्ट्रपिता महात्मा गांधी के आदर्शों पे चलना है और उन्होंने हमारा हमारे देश को आज़ादी दिलाई थी।
और हम चाहते हैं कि हमारा देश ऐसा बने कल को कि हमारे बच्चे को जो परिवेश मिले या जो जगह मिले वो राष्ट्रपिता महात्मा गांधी के गांधी वाला देश हो, ऐसे आतंकवादियों वाला देश नहीं। और मैं ये समझती हूँ कि जो लोग दंगे करते हैं उनका कोई धर्म नहीं होता, उनका कोई धर्म नहीं होता। वो हिंदू और मुसलमान बन के एक दूसरे के ऊपर में अटैक करते हैं, वो सिर्फ और सिर्फ राइट्स भड़काने का आ, काम कर रहे हैं। और मुझे बेहद अफसोस है, मैं उनके लिए यही कहूँगी कि आप जो गलत कर रहे हो ना, वो पलट के आपके पास ज़रूर आएगा। आप जो आज ये आग भड़काने का काम कर रहे हो, चाहे आप जो भी हो, वो आपके पास पलट के ज़रूर आएगा और भगवान और ऊपर वाला आपसे बदला ज़रूर लेगा, ये मैं कह रही हूँ। इसलिए ये बंद कर दीजिए, मासूम जनता को परेशान करना बंद कीजिए और हम सारे देशवासी को एक साथ खड़े होने का समय है अभी। और मैं यही चाहती हूँ कि आप सभी इन धर्म के बातों पे बटना छोड़ दीजिए और अपने देश को अपने हाथ से संभालिए। जय हिंद, जय भारत।